मैं स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं IFCI share के बारे में, जिसका पूरा नाम है IFCI LIMITED। आज हम लोग इस शेयर का चार्ट रीडिंग करके जानेंगे इसका टारगेट और स्टॉप लॉस थ्री आवर के चार्ट से लेकर मंथली चार्ट तक। हम लोग टेक्निकली और फंडामेंटली दोनों देखेंगे, तो आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहिएगा फ्रेंड। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। मैं आप लोग के लिए इस टाइप की वीडियो बनाते रहता हूँ। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। थ्री आवर के चार्ट पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा पंद्रह रुपये चालीस पैसा का। सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा सोलह रुपये का और थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा सोलह रुपये नब्बे पैसा का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा चौदह रुपये पचास पैसे का। इसका सेकेंड स्टॉप लॉस होगा चौदह रुपये बीस पैसे का और इसका थर्ड स्टॉप लॉस होगा तेरह रुपये तीस पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे डे कैंडल पे। डे कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा पंद्रह रुपये पैंसठ पैसे का। सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा सोलह रुपये पंचानवे पैसे का और थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा अठारह रुपये पचासी पैसे का। अब हम लोग बात करेंगे इसका स्टॉप लॉस की। इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा तेरह रुपये पचहत्तर पैसे का। सेकंड जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा बारह रुपये पैंतालीस पैसे का और थर्ड जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा दस रुपये दस रुपये पंचानवे पैसे का। अब हम लोग बात करेंगे वीकली कैंडल पे। वीकली कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा अठारह रुपये पचपन पैसे का। सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा बीस रुपये पैंसठ पैसे का और थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा पच्चीस रुपये पाँच पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा चौदह रुपये पैंतालीस पैसे का। इसका सेकेंड स्टॉप लॉस होगा बारह रुपये पचासी पैसे का और इसका जो थर्ड स्टॉप लॉस होगा बारह पचासी, इसका सेकेंड स्टॉप लॉस। और इसका जो थर्ड स्टॉप लॉस होगा वो होगा दस रुपये पाँच पैसे का। ठीक है फ्रेंड, वीकली और मंथली कैंडल का टारगेट और स्टॉप लॉस सेम है फ्रेंड, तो उम्मीद है मुझे बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, इस रैली को मंथली कैंडल पे आप समझ सकते हैं। मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ। यहाँ देखिए, आप लोग इसको देख सकते हैं नोट। और उसके बाद से आप ये भी देख सकते हैं कि जब करेक्शन आया था, ये ये इसका सपोर्ट का काम कर रहा था। ये सपोर्ट जब टूटा तो ये इतना नीचे आया। अब इस लेवल को, इस इस लेवल को अगर ये ब्रेक करता है तो ये ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी इसकी बढ़ जाएगी बहुत ज़्यादा। <clears throat> फिर यहाँ पे आ, जो बड़े इन्वेस्टर है वो एंट्री लेंगे। ठीक है फ्रेंड, तो अब हम लोग इसको टेक्निकली समझेंगे और फंडामेंटली। ठीक है फ्रेंड, अभी तक हमने चार्ट से समझा इसका टारगेट और स्टॉप लॉस।
तो फ्रेंड मैंने दो इंडिकेटर सेट कर लिया है आरएसआई और एमएसीडी। मैं यही दोनों को फॉलो करता हूँ। ठीक है, आप आप लोग देख सकते हैं कि कैसे गिरावट कहाँ से स्टार्ट हुई थी, यहाँ से फिर रेगुलरली अब ये अप अप, और आप देख सकते हैं इसको यहाँ तक तो आना ही पड़ेगा पैंतीस तक। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए अभी हम लोग देखते हैं। आरएसआई की बात करें तो आरएसआई आपका 58 पे है मंथली कैंडल पे, और एमएससीडी की बात करें तो ये बेरिश पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है। अब हम लोग बात करते हैं वीकली कैंडल पे। वीकली कैंडल पे देखिए क्रॉस क्रॉस ओवर बन चुका है, यहाँ क्रॉस हो चुका है ऊपर से, तो यहाँ एंट्री बनाना सही नहीं होगा लॉन्ग पोजीशन अभी। ठीक है फ्रेंड, तीन चार वीक तो बिल्कुल नहीं। और वैसे आपकी मर्जी, आप लोग थोड़ा थोड़ा कर सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे। आप लोग देख सकते हैं यहाँ डे कैंडल पे अच्छा सिग्नल दिख रहा है आरएसआई पे और एमएससीडी पे भी अप मूवमेंट की सिग्नल है, बट कंफर्मेशन नहीं है अभी। ठीक है फ्रेंड, तो हमने अभी आरएसआई और एमएससीडी से देखा। अब हम लोग देखेंगे इसको, इसका फंडामेंटल्स। फंडामेंटल्स की बात करें तो देखिए एक मंथ में 8.26% का नेगेटिव रिटर्न है और एक साल में 66.67% का पॉजिटिव रिटर्न है। बावन वीक हाई की बात करें अठारह रुपये पचासी पैसा है, बावन वीक लो की बात करें आठ रुपये पच्चीस पैसा है। मार्केट कैप की बात करें तीन हज़ार बासठ करोड़ का इसका मार्केट कैप है। शेयर होल्डर्स की बात बात करें फाइव पॉइंट थ्री लाख इसका शेयर होल्डर्स है। अब हम लोग बात करते हैं न्यूज़ की, तो इसमें लेटेस्ट न्यूज़ नहीं है तो अब हम लोग इसकी बात नहीं करेंगे। बात करेंगे कल के ट्रेडिंग्स की, तो प्रीवियस जो क्लोजिंग था, मतलब कल से पहले का क्लोजिंग, सॉरी ये तो कल का क्लोजिंग है, तो कल का जो क्लोजिंग था वो पंद्रह रुपये पे हुआ है, यहाँ भी आप लोग देख सकते हैं। और ओपन ओपन हुआ था मार्केट जो कल, वो चौदह रुपये बीस पैसा पे हाई लगाया था, पंद्रह रुपये पंद्रह पैसा का, लो बनाया था चौदह रुपये पाँच पैसे का, और इसने पंद्रह रुपये पे अपना मार्केट क्लोज कर दिया। ठीक है फ्रेंड, तो आशा करता हूँ फ्रेंड ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।